वेलकम टू पारप्लान गुरुजी इस वीडियो में हम लोगों बात करेंगे पारप्लान इंटर्वु में पूछे जाने वाले एक मोस्ट इंपोर्टन कुश्चन के बारे में जो की बॉयलर से रिलेटेड है कुश्चन बहुत ही इंट्रेस्टिंग है तो चलिए पहले सब्सक्राण नगeैं तो गया यह चैंड़ कर जानने के कुश्चन के किया या तो कि सब्सक्राण में जो सब्सक्राइड होना चाहिए या बात में होना चाहिए ले में लगा के होना चाहिए या बाद में होना चाहिए क्या क्राइटेरिया या किस चीज को कंसीडर करके डिसिशन लिया जाता है कि कौन सा सेप्टिभाल पहले पॉप होना चाहिए तो इस वीडियो में हम लोगों इस चीज का उपर जानकारी लेंगे तो यदि ये बला वीडियो आपको कांप से एक रिक्वेस्ट है कि आप लोगों कंप्लेटलिक लिकावी मरी वीडियो को नहीं देखते हैं जिसके बज़ज़ से आपका मन में हर समय प Math क्रेट होते रहता है तो इसलिए मैं रिक्वेस्ट करता हूं आप लोगों से कि आप लोगों मेरा जितना भी वीडियो है आप लोगों कम्प्लेट्री उसको देखिए उस वीडियो में मैं बीच बीच में टीप्स ट्रिक देते रहता हूं लास्ट को भी मैं बताते रहता हूं टीप्स कहिएगा तो आपको बहुत सरे इंफर्मिर्मिर्टिव चीज सिखने के लिए मिलेगा मेरा सभी वीडियो में तो चलिए आगे बढ़ता हैं बॉयलर का कि एलेचेस या आरेचेस कोन पहले पॉप करेगा यह डिशाइड किया जाता है बॉयलर कि सेड में स्लांट किया है स्लांटिंग किया है यानि कि बॉयलर का ड्रम ऐसा है किस सेड को वो डाउन हुआ है और बॉयलर में जो सीवीडी लाइन कनेक्शन हुआ है वो किस साइड में connection हुआ है यह दोठो चीज का उपर depend करता है कि boiler का drum में जो LHS और RHS 75 लगा है उनमें से पहले कौन पॉप करेगा clear हो गिया यह तो हो गिया आप लोगों का जो boiler का drum incline करके होगा उस boiler में आप कैसे decision ले पाएंगे ओके लेकिन मैं बताया हूं मेरा पिछला वीडियो में भी कि सभी boiler का drum incline नहीं रहता है ओके तो जिस boiler का drum horizontal रहेगा यानि कि ऐसे रहेगा तो उस boiler का जो सेप्टिव हल्प रहेगा वो कौन पहले पॉप करेगा एक से decision क्या क्या जाएगा देखिए जो बॉइलर हरीजेंटल रहेगा ऐसे रहेगा कुछ भी incline नहीं करेगा और यह हो गया उसका मालीजे सेप्टिवाल पॉके यह लहस्स यह आरेचर तो इसमें कि पहले लहस्स यह रहस्स कोई saftival पहले पॉप हो यह कुछ मतलब नहीं होता है कोई भी कर सकता है क्योंकि पूरिस परां ग्राचव ग्राफ ये पूरे चारय तराफ भुकू का भिकहरा हुआ रहता है वokay इए एक साइट में नहीं रहता है एक हरिजेंटल लेकिन में क्या होता है कि एक इन्क्लाइन में यह एक इंट्रैंड ड्राम है कि ओके कि इस एक इन्क्लाइन ड्राम है जो कि आपका मानलीज़र फौर्ड डिग्री एंगल किया है हरींटल के साथ तो यह हो गया उसका लेटेस यह हो गया उसका औरेजेस ओके यह सब्टी भाल में ईसमें क्या होता है ना यह जिस सेट में डाउन होगा तो उस सैट में आपका इस सैट को लेकिन इसमें हरी अंटाली में क्या है ना यह हर जागा में आपको मिलेगा तो इसमें आप इसको पहले पॉप कीजिए या इसको कीजिए यह कुछ मतलब नहीं रखता है क्योंकि जो पहले होगा अगर आपका श्रोज के रीवर होके जाएगा स्टीम के साथ तो जाके भाल्ब का सीट में बैठेगा जो सेप्टी भाल्ब का सीट है सीट है उसमें बैठेगा ओके तो यह आप इसको कीजिए इसको कीजिए जिसमें भी किजिएगा प्रोब्लेम होगा लेकिन जो लांटिंग किया होगा यानि कि एंगल किया होगा जो बॉ पता हैं कि जिस साइड को डाउन हुआ होगा बोईलर का ड्रम उस साइड में आपका सीवीडी लाइन कनेक्ट होके रहता है क्लियर तो यह यह वाला सेप्टिवाल पहले उठेगा तो क्या होगा ना यह यहां पर जो भी स्लोज होगा यह केरी भर होके जाएगा जाके वाल का सीट में बेठेगा जिसके बाइस से भाल में प्रोब्लम होता है वह बीच बीच में जो सीट है और ठीक से बैठेगा नहीं जब रिशेड होगा तो क्या होगा आपका वाल जो हो सीमरीं होगा तो मतलब कि ठीक से और नहीं करेगा स्थ इसलिए इसको हम लोकस पहले पॉप नहीं करेंगे पहले हम della pop स किसको करेंगे करेंना यह ज görünые उल्हे स्या Οिalnya स्व इस तरब चला आया है तो यहां पर पक रॉप होने से यह ब्लो होने से पहले से बाड़िवाल तो कुस दिक्क नहीं है कि ओके और यह एमझेंस में रहेगा मतलब कि अगर यह वो के भी प्रेसर फिर इंपरीज हो रहा है तो उस कंडिशन में यह पॉप करेगा यह तो आपको एससे होगी अगर यह नहीं कर पा रहा है तो उसक्त में जा और दोनों अपरेट होगा क्लेर हो गए तो यह सारे क्राइटेरिया है जिस क्राइटेरिया को कंसिडर करके एक बॉइलर का ड्रम में लहस्य या रहस्य कौन सेप्टी भाव पहले पॉप करेगा यह डिशाइट किया जाता है तो उम्मीद करता हूं दोस्तो इस वीडियो देखने के बाद आप कंफिडेंटली बोल पाएंगे कि एक बॉइलर का LHS या RHS या कौन सेप्टी भाव पहले पॉप होना चाहिए आप खुद डिसिशन ले पाएंगे तो यदि ये बला वीडियो आपको अच्छा लगाए तो इसको लाइक शेयर जरूर किजिए यदि आप मेरे चानल पर नाया है तो चानल को सब्सक्राइब किजिए इसी तरह टेकनिकल वीडियो पाने के लिए तो रहता हूं दोस्तो थैंक्यू बाइबाई